नमस्कार, मैं आप सबका welcome करता हूं Gillz Mentor India पे। और जैसा आपको पता है कि रिक्रूटमेंट्स बहुत सारी आती रहती हैं, तो हम लोग आपको इसी प्लेटफॉर्म पे सारी इन्फॉर्मेशंस प्रोवाइड करेंगे। कौन सी रिक्रूटमेंट्स आई हैं, कैसे आप फॉर्म भर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी होगी, कैसे सिलेक्शन होगा, कैसे तैयारी कर सकते हो और आपको कहाँ पे क्या चीज़ की ज़रूरत है, सारी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे आपको प्रोवाइड करेंगे। इसके साथ में आप सबका सहयोग भी चाहिए हमें सब सबको, ताकि आप जितने भी स्टूडेंट्स हो, जितने भी साथी हो, हमारे इस प्लेटफॉर्म पे जुड़ें और हम बहुत जल्दी आप सबके लिए लाइव क्लासेस भी इसके लिए लेकर आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कि आप सबके सहयोग के साथ आप सब तक हम लोग रिक्रूटमेंट्स की डे बाय डे अपडेट्स लेकर आएंगे और जिससे कि आप सब लोग फॉर्म भर सकते हैं। और आप इसको शेयर जरूर करना, जिससे आपकी वजह से किसी न किसी तक इसकी रिक्रूटमेंट्स की अपडेट जरूर जाएगी। आप सब स्टूडेंट्स के लिए हम लोगों ने एक हज़ार प्रॉपर यानी हिंदी और इंग्लिश मीडियम के लिए एक टेस्ट सीरीज लॉन्च करने का फैसला किया है, ताकि आपको किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाके टेस्ट सीरीज लगाने की ज़रूरत ना पड़े। बहुत अच्छी अपडेटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी और इसके लिए आपको Gillz Mentor Elearning के नाम पे ऐप डाउनलोड करना होगा और हम आप सबको वहां पे सपोर्ट करेंगे। इसके लिए आप हमें बहुत जल्दी कॉल कर सकते हो। हेल्पलाइन नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा दिया हुआ है। तो IDBI bank है, इसने एडवर्टाइजमेंट निकाली है recruitment for the post of किस किस के लिए निकाली है इसने, जूनियर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है और सेल्स एंड ऑपरेशन की वैकेंसी इसने निकाली है 24 और 25 के लिए। तो फिलहाल इनमें सबसे पहले हम देखते हैं कि इस पोस्ट में टोटल वैकेंसीज कितनी है। तो जो पहली पोस्ट है जिसका नाम जैम रखा गया यानी जूनियर असिस्टेंट मैनेजर है, इसके लिए आपकी 800 वैकेंसी है और दूसरी पोस्ट जो ईएसओ है इसमें 1300 वैकेंसी है। कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट में आपको बताऊंगा। सबसे पहले कट ऑफ जो डेट है ना, एलिजिबिलिटी जो आपकी रखी है, दो चीजों में ध्यान रखना, एक तो आपकी एज और दूसरी आपकी क्वालिफिकेशन, वो फर्स्ट नवंबर 2023 रहने वाली है। और इसी के साथ में जो आपकी ऑनलाइन डेट होगी रजिस्ट्रेशन की, उसकी अपडेट भी मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर दूंगा। तो सबसे पहले बच्चे फॉर्म भरने इसके शुरू हो चुके हैं, तो फॉर्म में बिल्कुल भी देरी नहीं करनी है हम लोगों ने। हालांकि इसके दो दिन के बाद में प्रोसीजर शुरू हुई थी, पर आप फॉर्म भर सकते हैं। 6 दिसंबर का आपको टाइम लास्ट दिया गया है। ओके, टेंटेटिव इसमें आपका जो डेट होगा किसका, टेस्ट का, तो ये श्योर हो चुका है कि आपका एंट्रेंस के साथ में सिलेक्शन होगा। पहली जो पोस्ट है इसके लिए आपका थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर यानी संडे के दिन आपका पेपर होगा और दूसरी जो पोस्ट है उसके लिए हमारे पास एक दिन पहले यानी सैटरडे को पेपर होगा, यानी अगले महीने 30 तारीख को।
अब बात करते हैं कि इन्होंने कहा कि <clears throat> जो एलिजिबिलिटी रखी गई है एक नवंबर की, वो कैंडिडेट्स खास तौर पर ध्यान दीजिए। सबसे पहले हमारे पास दिया इन्होंने एज, तो मिनिमम हमारी उम्र है वो 20 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम हमारी 25 साल उम्र होनी चाहिए। मेरे हिसाब से ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, ये आईबीपीएस के हिसाब से होनी चाहिए थी, जैसे कि आईबीपीएस की प्रोसीजर रहती है, ताकि हम लोग उसमें वाकिफ रहते हैं मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट्स और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे फॉर्म भर लेते हैं। तो ये जो 25 साल है ना, काश इसको अगर 30 साल करते तो ज़्यादा बच्चे फॉर्म भरते। खैर आगे जो क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो इसमें सीधे सीधे तौर पर उन्होंने क्लियर कहा है कि 60% आपके मार्क्स होने चाहिए बैचलर डिग्री में, यानी आपकी स्पेसिफिकेशंस कोई डिग्री नहीं मांगी गई है, तो आप कोई भी कैंडिडेट हैं 60% अगर आपके अंक हैं तो आप जरूर फॉर्म भरना। ओबीसी कैटेगरीज के लिए 55% रखें और SC S okay so for the general and OBC के लिए 60%, 55 एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए रखे गए हैं, ठीक है। और ये कंडीशन हमारे सबके लिए रहेगी, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से स्टडी कर चुके हैं तो वो एलिजिबल रहेंगे। दूसरी जो पोस्ट है अपने पास उसमें देखते हैं, वो भी आपके पास जो सेम पोस्ट है गवर्नमेंट या आपने किसी भी गवर्नमेंट की बॉडीज के से आपने डिप्लोमा किया हुआ है खास तौर पर, तो वो कैंडिडेट्स यहाँ एलिजिबल होंगे। तो मैं आपको इसमें कंडीशन दिखाता हूँ एक खास तौर पर, ये ध्यान रखना। कई बार क्या होता है ना कि हमारे मार्क्स इतने होते हैं 59.99, तो इनको आप 60% यानी वो कहता है कि treated as less than 60% होगा। सिमिलरली जो ये है तो उसको वो कहता है कि लेस देन हम लोग 55% से कंसीडर करेंगे। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि इससे ज़्यादा आपके अंक होने चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है हम फॉर्म भर देते हैं, तैयारी करते हैं, सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन बाद में हमारे जब इंटरव्यू वगैरह होता है या डीवी होती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, वहां पे दिक्कत आती है। तो पहला है joining of the bank service as a grade O, ठीक है, तो इसके लिए रखी गई है। इसमें आपको ये चीज क्लियर कर दी गई है कि आपकी जो सैलरी होगी वो तकरीबन सवा छह लाख रुपए से लेकर साढ़े छह लाख रुपए की सैलरी रहेगी आपकी, ठीक है, क्लास ए सिटी के अंदर, ठीक है, जो भी आपको स्पेसिफिकली स्टेशन देंगे। एनुअली जो आपका इंक्रीमेंट होगा वो बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस के बेस पर होगा, जो पैरामीटर्स बैंक्स के होते हैं उसके मुताबिक होना है। और इसके बाद में जो बैंक सर्विस रूल 2011 है इनका, यानी न्यू पेंशन स्कीम होगी, वो आपकी यहाँ पर एप्लीकेबल होगी। अब आगे बढ़ते हैं तो इन्होंने कहा कि करियर प्रोस्पेक्टस आपके पास क्या रहेगा। तो बैंक में आप जब भी जॉब में शुरू हो जाओगे तो इन्होंने कहा है कि आपके पास तीन साल का एक सर्विस पीरियड रहेगा ग्रेड ए के लिए, ठीक है। कुछ इसमें कंडीशंस हैं वो नीचे आप स्टडी कर सकते हो, टर्म्स और पोस्टिंग की आपके लिए रहेगी। अब जो इन्होंने कंसोलिडेट जो आपको रेमुनरेशन रखा गया है वो 29,000 पर मंथ रखा है पहले साल है, इकतीस हजार रुपये आपको सेकंड है। बाकी बैंक की जितनी भी फैसिलिटियां होंगी वो इन्होंने कहा है कि ये अपॉइंटमेंट प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल नेचर पे होगा आपका, ठीक है। Shall not be entitled for draw the any आप डीए या एचआरए के लिए बिल्कुल भी इंटाइटल नहीं कर पाओगे in the time period of, यानी जो भी आपका ये प्रोबेशन पीरियड से रखेंगे।
अब यानी इसके बाद में कुछ और इन्होंने कंडीशंस दी है, लेकिन सिलेक्शन प्रोसेस पे चलते हैं दोनों वैकेंसीज के लिए। तो पहला बच्चे इसमें रखा है ऑनलाइन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और आपका पीआई होगा यानी पर्सनल इंटरव्यू होगा, ठीक है। और ये pre recruitment of medical test ये सब लोगों को पता ही है, ये दोनों प्रोसीजर्स आपकी सेम टू सेम रहेंगी। जो आपका एग्जाम होगा वो रीजनिंग और डेटा एनालिसिस जो होगा, इंटरप्रिटेशन यानी डीआई बेस पर, जो बेसिकली बच्चे 60 क्वेश्चंस आपको 60 मार्क्स के मिलेंगे। इंग्लिश में आपको 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के मिलेंगे और जो क्वांटिटी एप्टीट्यूड है 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स रहेंगे। और दूसरा आपके पास रहेगा 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स का टाइम है, दो घंटे का आपका टाइम रहेगा। और ये जो टेस्ट होगा वो आपको कंप्लीटली इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, ना ही इसमें कोई हिंदी कंसीडर्स इन्होंने स्पेसिफिकली नहीं करा। लेकिन ये चीज ध्यान रखना, जो क्वेश्चन इंग्लिश में होगा वही आपका हिंदी में होगा, ठीक है, वो रहेगा। ऐसा नहीं कि प्योरली हिंदी में होगा या प्योरली इंग्लिश में होगा, ये चीजें नहीं होंगी, ठीक है। तो ये चीज खास तौर पर ध्यान रखना। Above the test except the test of English language will be available bilingual आपका होगा, तो इसका मतलब ये है। तो इस सब के लिए आपको एक चीज का ध्यान रखना, पेनल्टी जो मार्क्स आपके रहेंगे वो पॉइंट पच्चीस रहेंगे। इसका मतलब है कि अगर आपने चार क्वेश्चन गलत कर दिए तो एक नंबर आपका कट जाएगा और इसके साथ में चार क्वेश्चन में आप डाउन भी चले जाओगे। तो एक्यूरेसी बड़ी मस्ट है इसके लिए। अब हम चलते हैं जी दूसरा जो हमारे पास पैटर्न रखा गया, तो उसके लिए भी सिलेबस आपका क्राइटेरिया सेम होगा। एलिजिबिलिटी के अंदर वो सारी सेम है कि आप इंडियन सिटीजनशिप होने चाहिए, कहीं से भी फॉर्म भर सकते हैं। और अब हम थोड़ा एज पे बढ़ते हैं, तो जो एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं उनको पांच साल की रिलैक्सेशन मिलेगी। बीसी कैटेगरी नॉन क्रीमीलेयर के होंगे तीन साल का बेनिफिट्स रहेगा यहाँ पर। तो ये सारी कंडीशन है जो एज पर रूल के मुताबिक है वो सारी सेम रहेंगी। अब आप सबको ये प्रॉपर इंफॉर्मेशन दे दी है। इस सब के लिए आपने काम क्या करना है कि रीजनिंग आप अच्छे से करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब चैनल पे जाइएगा, टॉपिक वाइज आप उठा लीजिएगा और जितने भी मैराथन सेशंस हैं वो सारे के सारे मैराथन सेशंस कर लीजिए। कोई आपको बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, टाइम बहुत कम है हमारे पास, मैं स्पेसिफिकली आपको नहीं इसमें करा सकता, कोई बुक रेकमेंड नहीं कराऊंगा। और इसके लिए आपने टेस्ट सीरीज जो भी करनी है वो आपने Gillz Mentor की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। Gillz Mentor की ऐप को डाउनलोड करना है और ऐप को डाउनलोड करने के बाद में आपने क्या करना है कि बैंकिंग टेस्ट सीरीज में जाना है। वहां पर आप अपनी टेस्ट सीरीज चूज कर सकते हो एज पर सब्जेक्ट के हिसाब से कि रीजनिंग स्ट्रॉन्ग करनी है, डीआई स्ट्रॉन्ग करनी है, इंग्लिश स्ट्रॉन्ग करनी है, बैंकिंग स्ट्रॉन्ग करनी है, तो ये सारे कुछ आपको मिलेंगे। So thank you so much. आपको अगर हमारा प्रयास अच्छा लगा तो सेशन को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना। Thank you so much, ख्याल रखिएगा।